हेलो एवरीवन एंड कैसे हैं आप सब। Welcome back to VIDYA-NEER CLASSES। I hope आप सब अच्छे होंगे एंड बहुत मेहनत कर रहे होंगे अपने अपने घरों में। अब बात करते हैं एक आने वाले एग्ज़ाम के बारे में। जैसे आप सभी लोग जानते हैं कि Jammu and Kashmir and Ladakh high court की जूनियर असिस्टेंट एंड कुछ और वैकेंसीज आउट हो चुकी हैं। पिछले तीन दिनों से काफ़ी स्टूडेंट्स हमसे ये पूछ रहे थे कि क्या आप कोई बैच लेके आ रहे हैं, इस एग्ज़ाम के लिए कैसे प्रिपेयर करें, क्या इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन थोड़ी अलग होनी चाहिए as compare to the SSB exams. तो उन सभी क्वेरीज़ को, डाउट्स को लेके मैं एक छोटी सी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ एंड हम अपने प्लेटफॉर्म पे क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड करने वाले हैं उस सब के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिए एंड अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe to VIDYA-NEER CLASSES platform, जिसमें सभी lectures related to all the upcoming SSB exams, JKPSC exams हम कवर अप कर रहे हैं। सो, बात करें अगर इसी एग्ज़ाम की तो JK high court and Ladakh high court का जो एग्जामिनेशन है इसकी अगर हम बात करें तो सबसे पहले आप सभी को पता है कि ये जो सिलेबस ऑफिशियली आउट हुआ है, इस सिलेबस को अगर हम एक बार देखें तो जो कंपोनेंट्स इन्होंने हमें बताए हैं यहाँ पर, अगर इन कंपोनेंट्स को देखें तो अगर जनरल इंग्लिश की बात करें पहले, ठीक है, general knowledge and current affairs की बात करें, बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ कंप्यूटर्स की बात करें, यार ये तीन कंपोनेंट तो ऐसे हैं जो आप तो वैसे भी अगर आप एक एसएसबी एस्पिरेंट हैं तो आप ये सभी एग्जाम्स के लिए पढ़ रहे हैं, राइट। ये तो हर एग्जाम में कहीं ना कहीं आता ही आता है। सो, ऐसा नहीं है कि आपको अपनी प्रिपरेशन को छोड़ के इसके लिए सेपरेटली डाइवर्ट होना पड़ेगा। आप अगर एसएसबी के एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या करते हैं या करने वाले हैं तो ये चीज़ें तो वैसे भी कॉमन हैं। बात करें जॉब रिलेटेड अवेयरनेस जो 10 नंबर का आ रहा है इस पर्टिकुलर जॉब के लिए, टर्मिनोलॉजीज, कोर्ट रिलेटेड टर्मिनोलॉजीज, वो सब चीज़ें आपके लिए नहीं होंगी एंड वो चीज़ें आराम से कवर अप हो जाएंगी। तो ऐसा नहीं है कि इस 10 नंबर की वजह से आप बोलोगे कि यार ये पेपर तो मेरे लिए नहीं बना, ये मैं नहीं कर सकता। इसमें भी अगर आप इस चीज़ को नोटिस करें तो अगर आप एक बार सिलेबस देखें तो इंग्लिश के पूरा सिलेबस एक बार नज़र मारिए, आप हर एक कंपोनेंट को यहाँ देखेंगे वही कंपोनेंट्स हैं, वही चीज़ें हैं जो आपके जेकेएसएसबी के एग्जाम में आती हैं। सो आपको ऐसा कुछ अलग से प्रिपेयर नहीं करना पड़ेगा, ये सब चीज़ें आप पढ़ ही रहे थे और वही चीज़ें आप इसके लिए भी पढ़ेंगे। बात अगर करें जनरल नॉलेज की, इन्होंने सिंपल टर्म लिख दी है जनरल नॉलेज, जीएस वर्ड नहीं किया। ये भी काफ़ी स्टूडेंट्स का हमारे पास क्वेरी था कि सर क्या जीएस को प्रिपेयर करना है, तो मैं ये आपको पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि जीएस लास्ट अगर आप पुराने पेपर को नोटिस करें तो पीवाईक्यूज को अगर इसके देखें हम, उन एग्जाम में ज़्यादा करंट अफेयर रिलेटेड क्वेश्चंस ही आए हैं, बट फिर भी थोड़ा बहुत बेस बनाने के लिए you should understand about the geographical terms, polity के कुछ टर्म्स, तो वो सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो This part में comprises questions related to current affairs. इन्होंने सीधे सीधे लिखा है कि करंट अफेयर्स से रिलेट करेंगे। अब बात आती है कि कितना करंट अफेयर पढ़ना है, तो आपको वैसे भी जैसे you all know कि अभी कोड ऑफ कंडक्ट चल रहा है, examination will take approximately three four months, अभी आगे जाके ही एग्जाम होगा, तो आपको एटलीस्ट सिक्स मंथ्स का करंट अफेयर पढ़ना चाहिए, जो हम अपने सभी प्लेटफॉर्म्स पे, हमारे टेलीग्राम पे डेली अपलोड करते हैं, हमारी ऐप पर डेली अपलोड होता है, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स में डेली अपलोड होता है। तो ये चीज़ें आप वहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। फिर आगे बात करें अगर कंप्यूटर्स की, तो कंप्यूटर्स में भी सिंपली उन्होंने कंप्यूटर लिख दिया, knowledge of basic concepts about the computer systems. तो यार ये भी टॉपिक आप एसएसबी पॉइंट ऑफ व्यू से कवर कर सकते हैं, जो हमने अच्छे से कवर अप करवाया हुआ है। And if you talk about the last topic, that is court related, this part may comprises job related questions including to the terminologies. Terminologies court related जितनी टर्म्स यूज होती हैं उसके बारे में बेसिक नॉलेज आपको होनी चाहिए। ये सब चीज़ें हम कवर अप करवाएंगे। एंड हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे भी ये कंपोनेंट्स हम अलग से कवर अप करवाएंगे। अब साथ ही साथ कुछ स्टूडेंट्स की ये क्वेरी थी कि सर क्या आप कोई कोर्स ला रहे हैं इस चीज़ के लिए, क्या आप स्पेशली, अ, जे एंड के लद्दाख, अ, हाई कोर्ट के रिलेटेड जो जूनियर असिस्टेंट का एग्जाम है इसका कोई कोर्स लॉन्च कर रहे हैं। तो हमने अपनी ऐप पर, अगर मैं आपके साथ शेयर करूं, if you talk about this course, तो हमने ये कोर्स लॉन्च कर दिया हुआ है at a price of five one two after taxes. और अगर आप किसी भी फैकल्टी का कूपन कोड लगाएंगे it will cost you four six one, जिसके अंदर हमने अभी तक अगर आप देखेंगे तो ज्योग्राफी के लेक्चर्स भी डाले हैं, जे एंड के रिलेटेड लेक्चर्स भी डाले हैं, इंग्लिश के लेक्चर्स भी डाले हैं, कंप्यूटर्स के लेक्चर्स भी अपलोड किए हैं, पॉलिटी के लेक्चर्स भी अपलोड किए हैं एंड सिक्सटीन टेस्ट भी अपलोड कर दिए हुए हैं। जॉब रिलेटेड जो क्लासेस हैं that will be conducted, अभी वो होंगी एंड वो भी अपलोड हो जाएंगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर आप चाहते हैं रिवीजन करना तो this is more than sufficient for you, इसमें सब कुछ कवर अप हो जाएगा। बात करें कि जैसे स्टूडेंट्स कह रहे थे कि sir is there any possibility कि कोई ऑफलाइन बैच हमारा इसके लिए बन सकता है, तो हमारा ऑफलाइन बैच जो है वो हमने अनाउंस कर दिया है and it will start from first October. First October को मॉर्निंग में आठ बजे एक नया बैच स्टार्ट किया जाएगा dedicatedly for junior assistant exam, जो आप हमारे साथ ऑफलाइन सेंटर में आके पढ़ सकते हैं। फर्क रहेगा इसमें, क्या इसमें और जेकेएसएसबी वाले बैचेस में फर्क रहेगा? सी जो ये कंपोनेंट्स हैं ये आपको उसी लेवल के पढ़ने पड़ेंगे। ऑब्वियसली इसमें मैथ्स रीजनिंग नहीं आएगा, बट बाकी कंपोनेंट्स को आपको उसी लेवल का पढ़ना पड़ेगा। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए, आप एक अच्छा चांस आप सभी के लिए इस एग्जाम को ग्रैब करने का।
ऑलरेडी हमारे पास जो एग्जाम्स लाइंड अप थे वो अभी डिले हुए हैं, तो आप इस एग्ज़ाम को भी प्लान कर सकते हैं। एंड ऐसा कुछ अलग से नहीं है कि आपको इसके लिए कुछ सेपरेटली प्रिपेयर करना पड़ेगा। If you are an aspirant and if you are preparing for JKSSB exams, अगर आप JKSSB exams के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप जीएस पढ़ेंगे, डेफिनेटली आप करंट अफेयर्स पढ़ेंगे, आप इंग्लिश को प्रिपेयर करेंगे, आप इंग्लिश प्रिपेयर करेंगे, आप मैथ्स एंड रीजनिंग प्रिपेयर करेंगे, आप कंप्यूटर्स प्रिपेयर करेंगे, जो मेन मेन टॉपिक्स मैं अभी लिख रहा हूँ। सो, इस एग्जाम ने क्या डिमांड कर दिया? इस एग्जाम ने कहा कि मुझे करंट अफेयर्स चाहिए, मुझे इंग्लिश चाहिए, मुझे कंप्यूटर्स चाहिए। तो कोई ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सकते, definitely you can go for this exam also. और अलग से नहीं, जो पढ़ रहे हैं, जो रिवाइज कर रहे हैं, उसी पैटर्न में चलते जाइए और आपका ये एग्जाम आराम से क्लियर हो सकता है। It's a big opportunity, it's a golden opportunity, आप इस एग्जाम को निकाल सकते हैं। साथ ही साथ लेवल ऑफ क्वेश्चंस की अगर हम बात करें कि इस एग्जाम में लेवल कैसा रहेगा, मैं आपको प-, यही सजेस्ट करूंगा, अगर हम पुराने पेपर को देखें, अगर हम पी वाई क्यूज़ को चेक करें और इसका लास्ट ईयर पेपर देखें, paper was on a easier side. But अब एटलीस्ट जिस लेवल का आप JKSSB prepare कर रहे हो उस लेवल को एटलीस्ट मेंटेन करके रखना, वही सेट ऑफ बुक्स लेके चलना, वही सेट ऑफ प्रिपरेशन लेके चलना एंड उसी पैटर्न को फॉलो करके चलना। क्वेश्चंस उसी लेवल के होंगे, उसी तरीके से बनेगा, right. So this is the main thing जिस पे हम बात करने वाले थे। अगर आपको हमारे किसी भी कोर्स रिलेटेड इन्फॉर्मेशन की कोई भी चाहिए, आप हमारे साथ हमारे गिवन नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक, हमारे इंस्टीट्यूट्स के कॉन्टैक्ट नंबर, हमारा इंस्टीट्यूट गांधीनगर नियर पहलवान स्वीट्स है, आप आ सकते हैं, इंस्टीट्यूट विजिट कर सकते हैं। एंड फर्स्ट अक्टूबर से if you want to have demo lectures, आप डेमो लेक्चर्स भी लगा सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन कोर्स चाहिए, online course is also available. और ऑनलाइन कोर्स का ये मतलब नहीं है कि हमने आपको लेक्चर प्रोवाइड कर दिया एंड उसके बाद कोई लेना देना नहीं। इन लेक्चर्स में आपका प्रॉपर वीकली डाउट सेशंस रहते हैं, लाइव डाउट सेशंस रहते हैं। आप डायरेक्टली हमारी फैकल्टीज़ के साथ कांटेक्ट कर सकते हैं, जो ऑलरेडी बच्चे पढ़ रहे हैं हमारे कांस्टेबल बैच में, हमारे JKSSB integrated batch में पढ़ रहे हैं, आप उनसे पूछ सकते हैं, वो आपको बताएंगे कि how faculties are working on them, किस तरीके से आपकी परफॉर्मेंस को देखा जा रहा है, आपकी टेस्ट परफॉर्मेंस को कैसे इंप्रूव करवाया जा रहा है, वो सब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। साथ ही साथ one more very very important thing जो मैं आप लोगों के लिए लास्ट के लिए रखा था, that is हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर, हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर जिस तरह से आप हम लोगों को रिस्पांस दे रहे हैं यूट्यूब पे, उस प्लेटफॉर्म पर भी हम मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, जो ऑलरेडी आपको पता है कि इस पे तिशा मैम Trishla ma'am इसमें अपना कंपोनेंट कवर कर रहे हैं। बाकी के तीन दिन हम एक नए कंपोनेंट के साथ आ रहे हैं, थर्सडे, फ्राइडे एंड सैटरडे। हम इसमें इंग्लिश कंपोनेंट स्टार्ट कर रहे हैं। Timing will be shared in the Telegram groups, in the WhatsApp groups. हमारे किसी भी सोशल मीडिया ग्रुप पे अगर आप कनेक्टेड हैं, इंस्टाग्राम पे कनेक्टेड हैं, तो वहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। ये तीन दिन हम इंग्लिश की क्लासेस कवर अप करवाएंगे आपके लिए on YouTube channel absolutely free. अब आप बोलोगे कि क्या सर फ़र्क रहेगा? जाहिर सी बात है, फ्री एंड पेड बैच में there is a different of bunch of questions का फ़र्क रहता है, अटेंशन का फ़र्क रहता है, इंडिविजुअल अटेंशन मिलती है हर एक स्टूडेंट को, that is a difference. But हम अपने यूट्यूब चैनल पर थर्सडे, फ्राइडे एंड सैटरडे को इंग्लिश कंपोनेंट स्टार्ट करेंगे, which is equally beneficial for your upcoming JKSSB exams, for your J&K High Court exam. ये सभी के लिए ये बेनिफिशियल रहेगा। ओके, सो इस वीडियो को आप तक पहुंचाने का एक ही मकसद था ताकि आपको पता चले जो आप पिछले तीन दिन से आपकी क्वेरीज आ रही थी, रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर कब बैच स्टार्ट करेंगे, तो हमने एक बैच आप लोगों के लिए ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है। ऑनलाइन स्टूडेंट्स ऑलरेडी एनरोल हो चुके हैं, ऑफलाइन हमारा फर्स्ट अक्टूबर से स्टार्ट होगा। इसके साथ साथ हमारे ऑलरेडी जेकेपी कांस्टेबल सफलता batch, JKP JKSSB integrated batch already running है, ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों टाइम्स पे। अगर आप किसी भी बैच में कोई भी बैच रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, हमारे गिवन नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी ऐप का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। कोई भी क्वेरी होकर नहीं समझ आ रहा हो, हमारे गिवन नंबर्स पे कॉल कीजिए, हमें मैसेज कीजिए, हम आपके लिए हमेशा अवेलेबल रहेंगे। Thank you students and keep learning.